अस्सलाम वालेकुम लेजेंड्स, हम लोग डिस्कस करेंगे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को फर्दर। इसमें हम लोग होम के बटन पे जो चीज़ें हैं उनको डिस्कस कर लिया था, इंसर्ट में जो चीज़ें हैं उनको डिस्कस कर लिया था, पेज लेआउट क्या होता है ये सारी चीज़ें जो भी इंपॉर्टेंट थी उनको डिस्कस कर लिया था। आज हम देखेंगे रेफरेंसेस। रेफरेंसेस में जो है मेनली हम जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं सिर्फ उन्हीं को ही देखेंगे। नॉर्मली जो भी वर्ड में हम टेक्स्ट लिखते हैं ये फर्स्ट थ्री बटन ही ज़्यादा यूज़ होते हैं, ये चीज़ें भी यूज़ होती हैं लेकिन बहुत कम, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे डिज़ाइन और फॉर्मेट के ऑप्शन हैं उनको भी हम देख लेंगे, लेकिन वो अभी शो नहीं हो रहे। क्यों शो नहीं हो रहे? क्योंकि हमने उनके रिलेटेड कोई चीज़ ऐड नहीं की है, ठीक है। तो यहाँ पे हम रेफरेंसेस में स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन है Table of Content, ठीक है। ये जो है ये हम यूज़ करते हैं जब हम कोई भी बुक लिख रहे होते हैं और उसके स्टार्टिंग वाला पेज होता है जहाँ पे लिखा होता है कि कौन सा टॉपिक कौन से पेज पर है, ठीक है। लाइक एज मैं कहता हूँ कि हमने कोई भी मेडिसिन पे एक बुक लिखनी है, ठीक है। जैसे मैं कह देता हूँ जो गाइटन है, ठीक है, गाइटन एक मेडिसिन की बुक है। इस गाइटन के बुक के जो फर्स्ट वाला पेज है उसके ऊपर यानी कि लाइक एज जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन होगा उसमें मैं लिख दूंगा कि हमारे पास जो सेल बायोलॉजी है वो यहाँ पे पहले चैप्टर में है, बायोकेमिस्ट्री सेकंड में है। इसके अलावा मैं लिख दूंगा कि heart physiology, respiratory physiology, mean कि जो जो भी कंटेंट है, जो जैसे बुक का फर्स्ट पेज होता है और वहाँ पे लिखा होता है कि कौन सा टॉपिक कौन से पेज पर है या कौन सा चैप्टर कौन से पेज पर है, वो यहाँ से आप Table of Content से लिख सकते हैं। अगर कोई बुक लिखी होती तो यहाँ पे हम जस्ट क्लिक करते और उससे हम कोई भी चीज़ इजीली लिख सकते, ठीक है। तो यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, इस वजह से हम इसको जस्ट बता दिया है, हम इसको यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। ये देखें ऑप्शन आ रहा है कि आप इसको यूज़ नहीं कर सकते जब तक आपने कोई भी चीज़ ऐड नहीं की है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट हमारे पास है ऐड टेक्स्ट का ऑप्शन है। लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री, ये क्या चीज़ें हैं? लाइक एज इसमें देखें जो हेडिंग वन है और हेडिंग टू है और फिर हेडिंग थ्री है। सेम एज दैट यहाँ पे ऐड टेक्स्ट का मतलब ये है कि लाइक एज हमने रिस्पायरेटरी फिजियोलॉजी पे कोई भी एक पूरा टॉपिक लिखना है तो जो मेन हेडिंग होगी वो हम रिस्पायरेटरी फिजियोलॉजी देंगे और उसके अंदर जो सब हेडिंग होगी लाइक एज हाइपोक्सिया वगैरह है, ठीक है। इसके अलावा जो है हम लंग्स कैपेसिटी, लंग्स वॉल्यूम वगैरह जो है वो उनको सब हेडिंग्स में लिख लेंगे, ठीक है। होप सो ये पॉइंट आपको समझ आया। अगर आपको समझ नहीं आया तो आप मुझे बता देना कमेंट्स में, तो मैं आपको मज़ीद इस पर ब्रीफ कर दूंगा, ठीक है। आगे है अपडेट टेबल। अपडेट टेबल का मतलब ये होता है कि जो आपने ये टेबल ऐड किया था कंटेंट टेबल, इसको अपडेट करके कुछ और भी चीज़ें लिखना चाहते हैं तो आप इजीली लिख सकते हैं, ठीक है। देन हमारे पास नेक्स्ट है insert, undo and next footnote. Footnote क्या चीज़ें होती हैं? लाइक एज मैं कोई भी एक पैराग्राफ यहाँ पे ऐड कर देता हूँ, उसमें आप इजीली देख सकेंगे। यहाँ पे देखें मैंने एक पैराग्राफ यहाँ पे ऐड कर दिया। इस पैराग्राफ में आप देखें कि यहाँ पे इंसर्ट Endnotes, इसका मतलब ये है कि लाइक एज जो मैं स्किन है इसको ऐसे मार्क करूँगा और यहाँ पे Endnotes पे क्लिक कर दूंगा और ये जो नीचे बिल्कुल अभी आपने कुछ बुक्स ऐसी देखी होंगी जिनके पेजेस के एंड पर कुछ ऐसे वर्ड्स लिखे होते हैं जिनकी।
जो है हमारे पास एक्सप्लेनेशन जो है वो बिल्कुल एंड पे लिखी होती है। कुछ हमारे पास जो नाइन्थ टेंथ की बुक्स होती हैं उनके अंदर लिखा होता है। लाइक एज मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि ट्रांस ट्रांसलेशनल, ठीक है, ट्रांसलेशन ट्रांसलेशनल का अगर किसी को नहीं पता तो इसको हम कैसे करेंगे, ट्रांसलेशनल जो है इसको मैं सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे बोल दूँगा इंसर्ट Endnotes. Endnotes में जो है वो हमारे पास बिल्कुल पेज के एंड पर एक नोट बना देगा और यहाँ पे इसके ऊपर एक आई मार्क कर देगा, ठीक है, आई वन टू थ्री जो भी होगा, ठीक है। आप जस्ट इसको आई मार्क कर देगा इसके ऊपर। जब आप कोई भी पैराग्राफ पढ़ रहे होते हैं तो यहाँ पे अगर ट्रांसलेशनल का मतलब नहीं पता, इसके ऊपर जस्ट आई मार्क किया होगा, आप बिल्कुल पेज के एंड पे चले जाएंगे और पेज के एंड पे जाकर एक लाइन होगी और लाइन के बिल्कुल नीचे आई लिखा होगा और आई के साथ उसकी ट्रांसलेशनल की डिटेल लिखी होगी, ठीक है। इस तरह आप जो है Footnotes या Endnotes लगा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे फुट नोट का ऑप्शन है, लाइक मैं इसको सेलेक्ट करके फुट नोट पे क्लिक करता हूँ, ये भी तकरीबन सेम ही चीज़ है। और यहाँ पे है शो नोट्स, आपने जितने भी नोट्स बनाए होंगे वो सारे आपको शो हो जाएंगे। देन हमारे पास नेक्स्ट है इंसर्ट Citation, ठीक है। ये क्या होता है, न्यू सोर्स। सोर्स का मतलब ये होता है कि लाइक एज जो मैं ये कहता हूँ कि यहाँ पे types of the spirochete movement जो है ये लिखा हुआ है और ये जो है किसी बुक से लिया गया है। लाइक एज मैंने कोई एमसीक्यू उठाया, लाइक एज 81 एमसीक्यू नंबर है, ये जो एमसीक्यू है मैंने उठाया है किसी भी एक बुक से। लाइक एज मैं कह देता हूँ कि B D R S physiology pathology से मैंने ये उठाया है, ठीक है, कोई भी एक एमसीक्यू, और मैं यहाँ पे इसको साथ अपनी बुक का रेफरेंस देना चाहता हूँ, ठीक है। तो मैं अपने यहाँ पे जो बुक है यहाँ पे उसका नाम पुट कर दूंगा, ठीक है, ऑथर का नाम पुट कर दूंगा, टाइटल पुट कर दूंगा, ईयर किस ईयर में लिखी गई थी, किस सिटी में लिखी गई थी और इसका पब्लिशर कौन है। तो मैं जस्ट ओके कर दूंगा। ओके करने के बाद लाइक एज टाइटल में कुछ भी लिख देता हूँ और ईयर भी कुछ भी और देन सिटी कुछ अपनी तरफ से कुछ भी ऐड कर दिया और ओके कर दिया। तो ये देखें अभी जो भी 81 एमसीक्यू था एम उसकी जगह डायरेक्ट ये चीज़ें इसने पुट कर दी हैं कि ये जो चीज़ें थी ये उस बुक से ली गई हैं, ठीक है। तो सिर्फ सॉरी इसने जो है ये ऐड की है 81 एमसीक्यू जगह पे, ठीक है। जस्ट आपने कर्सर लाकर इसके बाद रेफरेंस ऐड करेंगे तो फिर सही हो जाएगा, ठीक है। ये देखें ये यहाँ पे लग गया है कि कौन सी बुक से लिया गया और किस सन में लिया गया था, ठीक है, और किस ऑथर ने लिखी थी। इस तरह आप यहाँ से इजीली लिख सकते हैं। मैनेज सोर्स, यहाँ पे आप सेम चीज़ लाइक एज यानी जैसे ये मोहम्मद अली लिखा हुआ है, इस तरह आप कोई भी नेम वगैरह चेंज कर सकते हैं, स्टाइल चेंज कर सकते हैं कि आप किस स्टाइल में लिखना चाहते हैं, ठीक है। ये जो लिखा हुआ है लाइक है इस तरह अपना नाम और एटी एट सेवेंटी नाइन जो लिखा हुआ है इसको आप किसी भी स्टाइल में लिख सकते हैं, ठीक है। ये देखें यहाँ से स्टाइल चेंज हो जाएगा। देन हमारे पास बायोग्राफी है। बायोग्राफी का मतलब ये होता है कि उस बुक की पूरी हिस्ट्री, ठीक है। तो वो यहाँ पे बायोग्राफी की तरह पूरा लिख देगा कि कौन सी सन में शाये हुई, उसके बाद ये वो जो भी चीज़ें इसके रिक्वायर्ड होंगी, ठीक है। देन हमारे पास नेक्स्ट ऑप्शन है कि insert table figures. Insert table figures का क्या मतलब होता है, इंसर्ट कैप्शन।
सॉरी जब हम कैप्शन लिखते हैं तो उस चीज़ों में ये चीज़ें यूज़ होती हैं या ये जो इंसर्ट टेबल फिगर्स हो, ये चीज़ें सारी कैप्शन लिखने के लिए रिक्वायर्ड होती हैं, ठीक है? ये भी इतनी ज़्यादा हम मोस्टली यूज़ नहीं करते क्योंकि हमें जस्ट यूनिवर्सिटी तक ही पढ़ना होता है तो हम यूनिवर्सिटी के हवाले से ही कंप्यूटर कोर्स कर रहे हैं तो इसी में ही हम देखेंगे, ठीक है? देन हमारे पास इंडेक्स चीज़ें होती हैं, ये मोस्टली जो है हमारे पास जो मार्केटिंग होती है, इंटरनेशनल मार्केटिंग, कौन सा डाटा कब आ रहा है, कितने पैसों में आ रहा है, यानी कि किसी भी कंट्री की जीडीपी वगैरह वो जो है इंडेक्स फिगर्स जो होते हैं वो यहाँ पे इसमें शो होते हैं, ठीक है। तो मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में ये चीज़ें यूज़ नहीं होती, अगर आपके यूज़ होती हैं, अगर कोई क्वेश्चन है इस रिलेटेड आप तो पूछ लेना, मैं आपको कमेंट बॉक्स में पुट कर दूंगा, आंसर दे दूंगा, ठीक है। इसके अलावा ये चीज़ भी टेबल ऑफ अथॉरिटीज़, ये भी इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो मेन मेन चीज़ें जो थी इसमें हमने रेफरेंसेस में डिस्कस कर ली। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम मेलिंग के बारे में देखते हैं, इसमें भी बस दो से तीन ऑप्शन देखने वाले हैं। देन नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह ये सारी चीज़ें हम कवर कर लेंगे अगर कवर हो सकें तो, ठीक है। तो thank you legends, be happy, अल्लाह हाफिज़।